तो यहाँ पे क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको ये बताना रहेगा, ये जो ईडियम है सेटल अकाउंट्स विद समवन, इसका मतलब क्या होता है। पहला ऑप्शन है to start a new friendship with someone, to start a new business with someone, to pay back money owed to someone, to make plans with someone for a future date. तो जो भी आपका सही आंसर है नीचे अभी कमेंट बॉक्स में टाइप कर दो और जो सही आंसर है वो मिल जाएगा आपको इस वीडियो के एंड तक। तो सेटल अकाउंट्स विद समवन, या फिर आप बोल सकते हो स्क्वेयर अकाउंट्स विद समवन, दोनों का मतलब सेम होता है, पे मनी ओड टू समवन। ये ओड का मतलब, ओ का मतलब होता है उधार, तो पे मनी ओड टू समवन यानी जो भी उधार था उसे दे देना, पे बैक कर देना। देखिए इसे ऐसे समझिए, देखिए इसका मतलब ये नहीं है कि भाई उधार आपने लिया था उसे वापस कर देना। हो सकता है आपने पैसे लिए हो, उधार लिया हो या फिर दिया हो। तो सेटल अकाउंट्स का मतलब देखिए यहाँ पे क्या निकल रहा है, यानी जो भी जैसे दो आदमी हैं जो भी उनका लेन देन था वो सेटल हो गया, यानी एक तरह से जो भी हिसाब किताब था वो क्लियर हो गया, राइट। तो सेटल अकाउंट्स विद समवन यानी जो भी हिसाब किताब है उसे क्लियर कर देना। जैसे एग्जाम्पल है यहाँ देखिए, he owes me some money from a few months ago and I haven't been able to get in touch with him to settle accounts. तो यहाँ पे पैसे किसने लिए हैं, he owes me some money, he ने या फिर मी ने। He owes me some money यानी उसने मुझे लूट लिया, सॉरी लूटना थोड़ा सा हाई फ्रीक्वेंसी का शब्द हो जाएगा यहाँ पे, यानी उसने मेरे से उधार लिया है, यानी पैसे लिए हैं ही ने। Okay, he owes me some money few months है, कुछ महीने पहले उसने मेरे से पैसे लिए, and I haven't been able to get a touch with him यानी वो गायब ही हो गया और मुझे उसके साथ जो है सेटल अकाउंट्स करना है, uh, हिसाब किताब जो है क्लियर करना है। और जो दूसरा मतलब है इसका हैव रिवेंज ऑन समवन यानी किसी से बदला लेना, जैसे किसी ने आपको मारा था आप भी जाके उसको मार रहे हो, यानी सेम सा मतलब है यहाँ पे भी, यानी जो भी हिसाब किताब है उसे क्लियर करना, सेटल अकाउंट्स विद समवन। तो यहाँ पे अब आपको पता है सही आंसर क्या होगा। तो सही आंसर क्या है यहाँ पे, option C, to pay back money owed to someone, यानी पैसे वापस कर देना किसी को जो भी उधार था। तो यहाँ पे करते हैं इस वीडियो को एंड। ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए हमारा चैनल IMP Vocabulary। अब मिलते हैं अगली वीडियो में एक अच्छी सी वोकैब के साथ। धन्यवाद।